बहुती सांदार टॉपिक लाहे हैं बच्चों आपके लिए PMM 1, PMM 2 and PMM 3 क्या होती है यह मसीन्स PMM जिनका नाम है बहुती सांदार टॉपिक है और बहुत बच्चे कई बार कन्फ्यूज होते हैं तीनों में ठीक है? तो चलिए देखते हैं क्या है यह सबसे पहले बाद में बताओंगा कि जो PMM है क्या मतलब है इसका PMM का मतलब होता है बेटा Perpetual Motion Machine Perpetual Motion Machine कि देखते है? PMM Perpetual Motion Machine सबसे पहले में बता दू यह मसीन्स क्या है? देखते हैं पहले यह लाज़ बताएंगे ठीक है? चलिए सबसे पहले PMM1 की दरफ चलते हैं PMM1 क्या है? PMM1 हमने लिखा है यहाँ पर Machine that produces work Continuously Without any energy input Clear है? एक ऐसी मसीन यह देख सकते हैं आप एक यह मसीन है PMM1 यह क्या कर रहा है? Work produce कर रहा है Continuously ध्यान रखने है? Continuously और कैसे? Without any energy input बिला energy input की कोई भी input इसने नहीं लिया इसका मतलब है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह एक मसीन है जिस पर हमने कोई भी input इसको नहीं दिया और यह क्या कर रहा है? लगातार work आपको दे रहा है work produce कर रहा है तो आप देखेंगे कि यह ऐसी मसीन है जो क्या कर रहा है? energy creating machine इसका मतलब है कि यह मसीन energy create कर रही है अगर आपने input में कुछ कोई भी energy इसमें नहीं दी और यह लगातार आपको work output में दे रहा है तो इसका मतलब है कि यह work produce कर रहा है without any energy input में लिए इसका मतलब है कि यह create कर रहा है energy को create कर रहा है और आप जानते हैं बच्चों कि first law of thermodynamics के हिसाब से आपने पढ़ा होगा कि energy ना destroy हो सकती है ना create हो सकती है इसको सिर्फ one form से दूसरी form में आप change कर सकते हैं, transfer कर सकते हैं इसका मतलब है आप कहेंगे कि सर बैटरी है बैटरी हमने लगा दी हमने कोई भी input नहीं दे रहे है लेकिन यह लगाता हमें वर्क दे रहे है तो बैटरी का यह है कि बैटरी भी कुछ time तक ही देगी एक time के बाद बैटरी भी आपके dead हो जाएगी तब यह वर्क नहीं देगी लेकिन ऐसे machine जो continuously वर्क दे रहे है infinite time तक वर्क आपको दे रहे है without any energy input वो machine कहलाएगी बैटरी एम एम वन virtual motion machine of first kind and such machines violate first law of thermodynamics क्योंकि इस तरह के machine क्या कर रहे है energy को create कर रहे है इसलिए यह क्या कर रहे है यह first law of thermodynamics को violate कर रहे है इसका मतलब कि PMM machine PMM1 जो machine है यह possible machine नहीं this is impossible machine क्या है impossible impossible machine जो possible नहीं है क्योंकि यह first law of thermodynamics को क्या कर रही है violate कर रहे है क्योंकि यह energy create कर रहे है अब जैक्षे है PMM2 machine that can generate work from a single heat हमें दिक्कत क्या हो रही थी हमने बोला कि हमने बौहे भी हीट इन्पूर्ट में हमने कुछ नहीं दिया है इसक needs वाले डियाग्राम में देख सकते हैं, कोई भी हमने energy का input नहीं दिया लेकिन work produce, ठीक है इसका क्या था? इसका जो constraints हा कि energy input नहीं दिया गया, चले energy input दे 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 इसको कोई दिक्कत नहीं है, इस constraint को हटा दे इस limitation को हटा दे है, हमने heat source यहां पे एक रखा, और heat source से हमने क्या दिया, इसको heat दिये, energy input दिया, अब यह work इसको क्या कर रहा है, work में convert कर रहा है, इसका मतलब है, कि PM1 जो machine थी आपकी, उसका जो limitation थी, वो हमने overcome कर दिये, PM2 एक ऐसी machine है, जो first law को satisfy कर रही है, क्योंकि first law के हिसाब से क्या था, क्रिए नहीं कर सकते हैं, लेकिन क्या है, एक form को दूसरे form में convert कर सकते हैं, तो इसने क्या क्या है, heat energy को work energy में convert कर दिया, इसका मतलब है, कि PM2 फर्स्ट लो को क्या कर रही है, violet नहीं कर दिये, क्या रहा है, फिर देखते हैं, कि यहां पर आप आप देखेंगे, अगर आपने Q को W में convert कर दिये, इसका मतलब है, जो work है, किसके बराबर हो जाएगा, क्यों के बराबर, अगर ऐसा होता है, तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था, जब मैंने बताया था, कि unity 100% क्यों नहीं हो सकती, efficiency 100% क्यों नहीं हो सकती, इस हिसाफ से, अगर W is called to Q है, तो आपका क्या हो जाएगा, यह efficiency 100% हो लो ग्रेड एनरजी को आपने हाई ग्रेड एनरजी में कम्पलीटली कनवर्ट कर दिया है, जो कि पसिविल नहीं है, कैल्विन प्लांक स्टैक्मेंट का वाइलेशन है, क्लियर क्लियर, तो कि इस तरह के जो मसीन होगी, उसकी efficiency 100% होगी, और कैल्विन प्लांक यह जो ऐसा मसीन है, प्लांक स्टैक्मेंट का वाइलेशन है, क्लिविन प्लांक स्टैक्मेंट के हिसाब से, इसको कुछ हीट रिजेक्ट करनी पड़ेगी, और अगर यह रिजेक्ट करता है, तो उसकी इसमें डबलू जो आपका होगा, डफिनेटली, क्यो आपने यहाँ सप्लाई किया, उससे हमेशा कम होगा, क्लियर है, इसका मतलब है कि पर्पेच्वल मोशन मसीन, ऐसी मसीन है, जो की पॉसिबल नहीं है, विच इमपॉसिबल मैंने परसो भी बताया था आपको, जो की इमपॉसिबल है, जो की कैल्विन प्लांक स्टैक्मेंट का वाइलेशन किसका वाइलेशन है, बच्चो, वाइलेशन औफ कल्विन प्लांक स्टैक्मेंट यह आपको आप वाइलेशन नहीं करती है, फिर्स्ट लौ पी इम एम ने जो लिमिटेशन थी, वो लिमिटेशन यहाँ आवर कम हो जुक है, हमने 8 इनपुट दे दिया, लेकिन क्योंकि इस हम single reservoir के साथ heat exchange कर रहे हैं जो कि Kelvin plug statement का violation है, के लिए रहे हैं, इस तरह कि जो machine impossible machines है इनको हम नाम देते है PMM2 आप बात आती है PMM3 क्या है PMM3, यह machine that completely eliminates friction, एक ऐसी machine जो completely eliminate करें friction को and continues motion forever due to inertia, मतलब क्या है समझाता हूँ आपको ध्यान से देखेगा ये कोई surface है यहाँ ठीक है ये कोई surface है, horizontal rasa completely और यहाँ पर क्या है बच्चों, यहाँ पर एक मैंने एक ball suppose रखी है ठीक है, ये ball मैंने रखी है और मैंने क्या क्या और ये जो surface है इसको मैंने बोला कि実 labor है, this is frictionless क्या है frictionless है, μ is equal to 0, कोई friction of coefficient, coefficient of friction is 0, frictionless है, ठीक है और अब इसको मैंने क्या किया इसको, मैंने इसको force लगाया F, और force जब मैंने लगाया या मैंने इसको धक्का मारा ball को और force लगा दिया मैंने, लेकिन उसके बाद मैंने क्या किया, force को हटा दिया यह force क्या होगा, instantaneous, instantaneous, मैंने इसको force लगाया, मतलब कि एक instant के लिए मैंने इसको बस हलका सा धुका मार दिया इसको, ठीक है, और जब धुका मार दिया तो उसके बाद क्या है, जब यहाँ पे मैं position इसकी दिखा रहा हूँ, यहाँ पे यह कोई भी force इस पे, f जो है, वो नहीं जग रहा है इसका मतलब हमने मैंने थोड़ा सा इसको धक्का मारा और उसके बाद यह जो है लगातार लगातार इंफन नाइट टाइम तक जो है लगातार यह मोशन करता जा रहा है करता जा रहा है इसका मतलब हमेशा यह मोशन में है कि अब मोशन में कैसा होगा अगर यह फ् क्योंकि कोई भी surface completely frictionless नहीं हो सकती, क्योंकि friction zero हम कभी कर ही नहीं सकते हैं, हम कुछ भी कर लें, friction को हम zero कभी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि क्योंकि आप देखते हैं, अगर इस तरह सम करते हैं, तो एक टाइम आने के बाद यह क्या है, बॉल रुक जाएगी, क्योंकि इस पर friction लग रहा है, motion के opposite direction में, लेकिन अगर ऐसे कोई machine है, जो नहीं रहा है, इसका मतलब है कि, मतलब force हमने लगा के छोड़ दिया, आप नहीं लगा रहा है, एक यह बार लगाया बस, इसका मतलब है कि आप यह under force नहीं, अब अन्डर इनियर्स चाहिए, आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अगर friction नहीं तो eliminate नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर कोई machine ऐसा करती है, तो उस machine को हम बोलेंगे PMM3, तो इस तरह की machine होगी, उसे हम PMM3 कहेंगे, a machine that completely eliminates friction and continuous motion forever, हमेशा हमेशा जो है, motion में रहेगी, किसके कारण, due to inertia, तो इस तरह की machine, इस तरह की impossible machine को हम PMM3 कहते हैं, जो कि संबब नहीं है, यह सारे के सारे कोई भी loss derived नहीं है, यह सारे के सारे laws, fundamental laws है, थर्मोडनिमिस के जो जितने भी laws है, वो fundamental laws है, nature के fundamental laws का मतलब है, यह observed laws है, यह कहीं से derived नहीं हожет, इनको observation से हमें पता चला है, कि इस तरह से चीज़ें होती है, clear है, observation है यह सारा है जितने भी हमारे पास laws है thermodynamics के उस सारा observations है और यहां से हमने देख लिया कि PM1, PM2, PM3 तीन तरह के machine है जो कि क्या है impossible जो मैं starting में बताना चाहर था आपको वो हम बता देता हूँ यह क्या है यह impossible machines है जो कि संभव नहीं है क्योंकि यह fundamental laws को वाइलेट करते हैं तो मैं आसा करता हूँ आपको यह बहुत ही clearly समझ आ गया होगा चले, thank you so much for watching this video